नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो विंड प्रोजेक्ट में के ऊपर, मतलब विंड प्रोजेक्ट मतलब विंड पावर जो ग्रीन प्रोजेक्ट है, तो उस प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो विंड पावर प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम करते हैं और कंपनी बहुत छोटा है, एक माइक्रो कैप टाइप कंपनी है। तो कंपनी के जो प्राइस रेंज है वो एक अभी एक पेनी स्टॉक जैसा काम कर रहा है। इस कंपनी पेनी स्टॉक नहीं था पहले, तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखा था जब स्टार्ट हुआ मार्केट में, जब लिस्टिंग हुआ उसके बाद धमाका जैसा परफॉर्मेंस किया। मैं यही चीज़ आपको बार-बार बोलता हूँ, जब कोई कंपनी, जब कोई कंपनी छोटा सा है, मतलब माइक्रो कैप टाइप, साथ ही साथ mid cap and small cap type, इस तरीके से कंपनी जब तेज़ी से भाग रहे हैं ना, तो उसमें शामिल मत होना, कभी भी मत होना। आपको लग रहा है कि मैं मिस कर दिया, अगर मैं इस लेवल में देखा था, मान के चलिए यहाँ पे दस रुपया था और यहाँ पे टॉप किया हंड्रेड, तो आपको लग रहा है कि अगर मैं दस में निवेश कर लेता तो हंड्रेड में चला जाए, तो मेरे, मेरे तो फंड दस गुना हो जाता, तो मैं, मैं मिस कर दिया। तो ऐसे जो गिल्टी फील होता है ना, इस इसको पहले मन से हटा दीजिए, क्योंकि स्टॉक मार्केट एक ऐसे जगह है यहाँ पे आप रेगुलर, अब आप ट्रेडर है तो आप, आप तो बहुत बार ये चीज़ देख चुके होंगे, आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो और भी बहुत ज़्यादा देख चुके होंगे। BANKNIFTY में एक दिन में पाँच रुपये का शेयर पाँच सौ तक भी गया है, तो आपको कितना गुना मल्टीबैगर रिटर्न दे चुके हैं आप सोच सकते हैं। मगर वो रिटर्न किसने पाया, वो एक भी आप, आप, आप एक भी लोग दिखा दीजिए जो उस तरीके से रिटर्न पाया, जो दस रुपये का शेयर पाँच सौ तक गया है, उसको दस में खरीदा और पाँच सौ में बेचा। पाँच सौ छोड़ ही दीजिए, दस में खरीदा दो सौ में बेचा, इस तरीके से भी आप कोई भी एक भी दिखा दीजिए, ऐसे बिल्कुल भी नहीं होता। देखिए मार्केट ऐसे ही होता है, मार्केट का सिनेरियो आपको समझना पड़ता है। मार्केट में वही गेनर होता है जो सही कंपनी चूज करते हैं और सही टाइम में निवेश करते हैं, सही टाइम में एग्जिट करते हैं। देखिए एग्जिट भी एक आर्ट है, इन्वेस्टमेंट भी एक आर्ट है, ट्रेडिंग भी एक आर्ट है। यहाँ पे कोई भी जुआबाजी नहीं है कि आपको लग रहा है कि चलो मैं कोई भी कंपनी भाग गया, मुझे गलती फील हो गया कि मैं अगर निवेश कर देता तो मैं बहुत कुछ हो जाता। तो ऐसे बहुत सारे लोगों को मैं बोलने के लिए सुनता रहता हूँ, क्योंकि वो बोलते हैं कि सर मेरे पास इतना शेयर था, आज मैं तो कुछ ही दिनों पहले एक कमेंट आया था, मैं कमेंट आपको जरूर देखना चाहते हैं तो दिखाऊंगा। उन्होंने खुद कमेंट किया कि सर आपने सही बताया, पेनी स्टॉक में निवेश करना सही नहीं है, क्योंकि मेरे पाँच लाख का पैसा पूरा का पूरा डूब गया। तो मैं आपको बार बार रिक्वेस्ट इसीलिए कर रहा हूँ, पेनी स्टॉक के ऊपर निवेश करने से पहले एक बार नहीं चार चार बार सोचना, और हाँ माइंडसेट उसी तरीके से करना। अगर पेनी स्टॉक में आपको निवेश करना ही है तो आप उसी तरीके से माइंडसेट करना कि मैं यहाँ पे बीस हज़ार लगाऊँगा तो बीस हज़ार अगर डूब भी जाए मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक भी मैं उसके ऊपर बात नहीं करूँगा। इस तरीके से अगर माइंडसेट है तो चलो कोई बात नहीं। अगर आपका बीस हज़ार भी आपके लिए बहुत बड़ा बड़ी बात है तो मत लगाइएगा, आपका मेहनत का पैसा है, इस तरीके से मत डुबाइएगा। तो आज जिस कंपनी के बारे में बात करूंगा वो कंपनी कौन सा है, बहुत सारे दोस्तों ने रिक्वेस्ट किया क्योंकि इसका जो स्टॉक है इसका प्राइस है पंद्रह रुपीज़ के आसपास, और पंद्रह रुपीज़ भी नहीं था, कंपनी का जो प्रीवियस डेटा है उसके हिसाब से बात करूँ कंपनी तेरह रुपीज़ के आसपास था। कंपनी पिछले दिनों में एक बहुत बड़ा तेजी दिखाया, करीबन अपर सर्किट देखने को मिला। देखिए इस तरीके से जो रेंज है उसको अपर सर्किट कहा जाता है। अपर सर्किट लोअर सर्किट क्या होते हैं, जब कोई स्टॉक जब कोई स्टॉक एक देखिए सेबी इस तरीके से रेंज को बाउंड किया है, पहले इस तरीके से नहीं था, स्टॉक जितना खुश ऊपर में जाते थे और जितना खुश गिर जाते थे, तो यहाँ पे एक सर्किल लगा दिया गया। सर्किट मतलब एक रेंज बाउंड कर दिया गया, एक दिन में उससे ज़्यादा वो जा नहीं सकता, पाँच परसेंट के ऊपर वो जा नहीं सकता। तो एक स्टेप होता है, पाँच परसेंट होता है, दस परसेंट होता है, पंद्रह परसेंट होता है, तो इस तरीके से एक स्टेप होते हैं। आप कहेंगे सर बहुत सारे कंपनीज को तो मैं देख चुका हूँ, एक बार जी एंटरटेनमेंट के बारे में बात करूँ तो थर्टी एट परसेंट तक अपर सर्किट देखने को मिला था। तो ऐसे क्यों हुआ? क्योंकि देखिए जो कंपनीज डेरिवेटिव, डेरिवेटिव मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शंस में है, सिर्फ इक्विटीज़ में नहीं, मतलब कैश में आप खरीदारी कर सकते हैं ऐसे बिल्कुल भी नहीं। जिस कंपनी को आप फ्यूचर एंड ऑप्शन में भी खरीद सकते हैं वो कंपनी का अपर सर्किट कंटिन्यूसली बढ़ सकता है। हाँ, एक रेंज होता है, उस रेंज को ब्रेक करने के बाद second range, third range, fourth range, इस तरीके से वो बढ़ सकते हैं। मगर जो कंपनी इक्विटीज़ में है वो बढ़ नहीं सकते। तो आपको डिटेल्स में जानना है अपर सर्किट लोअर सर्किट के बारे में, मुझे कमेंट जरूर करिएगा, मैं उसके ऊपर एक शॉर्ट वीडियो जरूर बना के दूंगा। तो देखिए इस कंपनी इस तरीके से तेजी होने के पीछे कारण कौन सा है, चलो सबसे पहले मैं कारण बता देता हूँ, उसके बाद कंपनी के बारे में जानकारी दूंगा। तो कारण कौन सा है, कारण आ गया यहाँ पे बिजनेस स्टैंडर्ड के ऊपर। तो ध्यान से इस कारण को देखिएगा, मैं पूरा क्रेडिट बिजनेस स्टैंडर्ड को दूंगा। अच्छा खासा एक न्यूज पब्लिश किया। तो कंपनी है विंड indowind Energy. तो indowind Energy का काम क्या है, जो विंड प्रोजेक्ट होते हैं, जो विंड प्रोजेक्ट होते हैं उसी प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो यहाँ पे कंपनी क्या किया, यहाँ पे अलॉटमेंट किया 35.8 million shares worth rupees 43 crore under right issue. तो कंपनी क्या क्या करना चाहते हैं, राइट इशू करना चाहते हैं। अभी राइट इशू क्या है बहुत सारे लोगों को ये भी पता नहीं है। चलो मैं वो आपको एक ब्लैंक पेपर में समझा देता हूँ। देखिए आपने बहुत बार सुना होंगे बोनस कंपनी दिया, डिविडेंड दिया, तब उसके बाद देखिए बाईबैक दिया, उसके बाद राइट इशू किया। तो इस तरीके से आ, कारण इस इस तरीके से लॉजिक के कारण क्या है, बोनस आप सभी जानते हैं जितने परसेंटेज में डिवाइड किया जाएगा उसके हिसाब से आपको बोनस मिलेगा। डिविडेंड कितने परसेंटेज का आपको, आपको बोनस मिला वो भी मिल सकता है। बाईबैक और राइट इशू दोनों एक ही तरीके से चीज़ है। मतलब मान के चलिए कंपनी के पास अभी शेयर है, चलो इस कंपनी के पास कितना शेयर है वो सबसे पहले आपको दिखा दूं। इस कंपनी के पास 44% का आसपास शेयर है। देखिए कितना था पहले, 50% के आसपास था, तो अभी कितना कम हो गया। इसका मतलब पहले भी कभी कंपनी कोई भी बाई मतलब कोई भी राइट इशू इस तरीके से चीज़ लेके आए थे।
नहीं तो वो नहीं तो वो कोई डील के माध्यम से शेयर को बेचे थे। तो कंपनी अभी क्या करने वाला है, राइट इशू ले आने वाला है। राइट इशू के लिए मतलब क्यों लिया जा आ जाता है, इसके पीछे एक कारण है। मान के चलिए कंपनी को पैसे की ज़रूरत है, मान के चलिए कंपनी को पचास पाँच करोड़ का पैसे की ज़रूरत है। छोटा कंपनी है, मैं छोटा सा बता रहा हूँ क्योंकि ये एक छोटा कंपनी है, तो पाँच करोड़ का ज़रूरत है। तो वो पाँच करोड़ कोई बैंक से भी उठा सकते थे, कोई भी एनबीएफसी भी उठा सकते थे, मगर वहाँ से पैसा नहीं उठाया क्योंकि मान के चलिए उसको पाँच करोड़ का ज़रूरत है। अगर वो कोई बैंक से कोई एनबीएफसी से पैसा उठाएंगे तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा और वो अभी इंटरेस्ट देने का उसका उतना मतलब फंडिंग नहीं है और अब पहले से ही कंपनी कर्जे में है, तो वो और फंडिंग नहीं उठाना चाहता। वो क्या करना चाहते हैं, उसका जो शेयर है उसको क्या करने वाला है, राइट इशू के माध्यम से वो बेचने वाले वाले हैं। मतलब एक राइट इशू ले आने वाले हैं। मान के चलिए कंपनी का प्राइस अभी कितना है, पंद्रह रुपीज़। कंपनी चाहते हैं कि मेरे इतने शेयर, मान के चलिए मैं एक लाख शेयर बेचने वाला हूँ, तो इस एक लाख शेयर का जो बेचूंगा, अभी जो पंद्रह परसेंट पंद्रह रुपीज़ का शेयर है वो आपको मैं ऑफर दे रहा हूँ, उसको मैं चलो मान लेता हूँ मैं आपको तेरह रुपीज़ में बेचूंगा, तो आपको दो रुपये का, चलो मैं बारह रुपीज़ में बेचूंगा, तो तीन रुपये का आपको डिस्काउंट दिया, क्योंकि कंपनी को इतना माल बेचने के लिए किसी ना किसी को तो डिस्काउंट देना पड़ेगा। तो कंपनी फंडिंग उठाना चाहते हैं, तो इसलिए वो राइट इशू इसीलिए ले, ले आना चाहते हैं। इसका मेन मुद्दा है कि कंपनी जितने सारे इन्वेस्टर है उसको बोल रहा है कि आप मेरे शेयर खरीदारी कर लीजिए, आपको राइट इशू मिल जाएगा, आपको एक बेनिफिट मिल जाएगा, क्योंकि आपको डिस्काउंट में मैं माल दे दूंगा और आप इस कंपनी का हिस्सेदारी और भी बढ़ा लीजिए और मुझे पैसा दीजिए। तो इसी तरीके से चीज़ को राइट इशू कहा जाता है। तो कंपनी राइट इशू का जो डिसीजन लिया तो, तो रिटेल निवेशक ने धमके मतलब जम के बाइंग किया, क्योंकि उसको लग रहा है कि राइट इशू आने के बाद वो भी अप्लाई करेंगे राइट इशू के लिए, उसको भी राइट इशू मिल गया तो वो भी प्रॉफिट कमाएगा। क्योंकि जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं उसके लिए ही फ़ायदा है, क्योंकि मान के चलिए आज वो पंद्रह में निवेश किया, मान के चलिए कंपनी बता दिया दस में आपको राइट इशू मिलेगा, तो एक पाँच रुपये तो उसको खड़े खड़े प्रॉफिट हो जाएगा ना। तो राइट इशू सबको मिलेगा ऐसे बिल्कुल भी नहीं, उसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा, उसके बाद वोटिंग होगा, वहाँ पे आप सिलेक्ट होंगे तो आपको राइट इशू मिलेगा। तो इस तरीके से कारण के बेसिस में कोई भी स्टॉक में बाई बैक, राइट इशू, इस तरीके से चीज़ जब आते हैं ना, तब स्टॉक भागते रहते हैं। तो यही कारण बेसिस में स्टॉक में इतना शानदार एक रैली देखने को मिला। तो क्या इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए? दो चीज़ मैं कहूँगा इस कंपनी के बारे में, दो चीज़ ध्यान से देखिएगा। कंपनी एकदम माइक्रो कैप टाइप कंपनी है, तो इस तरीके से कंपनी से निवेश करने से पहले एक बार नहीं चार चार बार सोचना। आप कहेंगे सर मुझे इस कंपनी अच्छा खासा रिटर्न दिया, तो कोई बात नहीं, आप कंटिन्यू करिए आपके डिसीजन के हिसाब से।
कंपनी का देखिए return of equity, return of capital employed एकदम वीक लेवल में है। कंपनी का मानता हूँ कर्जा कुछ नहीं है, तेरह करोड़ का सॉरी तेरह लाख का प्रॉफिट है। कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स बहुत ज़्यादा है, सेल्स ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ ठीक ठाक है। कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट तो कर रहा था, फिर भी बीच में लॉस किया, अच्छा खासा लॉस किया, बीस उन्नीस करोड़ का, सॉरी बारह बीस करोड़ का, उसके बाद प्रॉफिट लाखों में हो रहा है। तो जब लॉस हो रहा है कंपनी का बहुत ज़्यादा करोड़ों में लॉस हो रहा है, और जब प्रॉफिट हो रहा है वो लाखों में हो रहा है। तो इस तरीके से कंपनी के ऊपर मेरे हिसाब से दूरी रहना चाहिए और बाकी आपके मर्जी, क्योंकि आपको रिटर्न अच्छा खासा दिया, इसीलिए लोग इस तरीके से कंपनीज के ऊपर प्रेफर ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं। इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ, आप देखेंगे एफ आई एस वहाँ से तो नहीं है, मतलब इस तरीके से कंपनी के ऊपर वो निवेश नहीं करके रखा। सबसे प्रोमोटर के बाद सबसे ज़्यादा होल्डिंग किसके पास? पब्लिक के पास है, क्योंकि पब्लिक को लगता है इस तरीके से कंपनी बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगा। देखिए जब कंपनी स्टार्ट हुआ था तब इसका प्राइस रेंज करीबन साठ रुपीज़ के आसपास था और हाई कितने किए थे? करीबन ढाई दो सौ पच्चीस के आसपास। यही तो लोगों को मतलब सबसे ज़्यादा लालच हो, हो गया कि जो कंपनी साठ से ढाई सौ तक जा सकते हैं, आज वो पंद्रह है, अगर पंद्रह से डेढ़ सौ तक भी गया तो मेरा फंड तो दस गुना हो जाएगा। इस तरीके से सोचकर आप निवेश कर रहे हैं। तो मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा, कोविड के सिचुएशन के बाद भी कंपनी ने एक रैली जरूर दिखाया था। कंपनी का प्राइस तीन रुपये के आसपास था और कंपनी हाई किए थे पचास रुपये के आसपास। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस तरीके से कंपनी से दूर रहिए। फिर भी आपको लग रहा है कि मैं इस तरीके से कंपनी के ऊपर निवेश करके पैसा कमाऊंगा, तो जब जितना छोटा अमाउंट है उतना ही लगा दीजिए। आप यहाँ पे मल्टीबैगर रिटर्न मिलेगा इस तरीके से सोच के निवेश मत करिएगा, क्योंकि कंपनी का हालत अभी भी उतना खास नहीं है। तो जब कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन रेशियो ठीक ठाक रहेगा तब मैं खुद आपको बताऊंगा इस कंपनी के ऊपर अच्छा डिसीजन लेने के लिए। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। तो वीडियो को टोटली एजुकेशन पर्पस में समझिए, कोई बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। आप एक बार रिसर्च करके सारे के सारे डिसीजन ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.